दोस्तों, इस दुनिया में हर इंसान का कोई ना कोई नाम तो होता ही है साती साथ हर एक वेक्ति का कोई ना कोई सरनेम भी होता है जिसे चाहे तो वह वेक्ति खुद ही चुनता है पर अधिकाश तह यह परिवार का ही सरनेम लिया जाता है जो की वंश के अनुसार होता है तो आज हम बात करेंगे ऐसे ही एक सरनेम चोधरी की जी हाँ, हम सभी ने खासकर जो इंडिया या पाकिस्तान या बंगला देश में रहते हैं उन्हेंने यह सरनेम का कोई ना कोई विक्ती से मिले होंगे या उन्हें जानती होंगे आए हम इस सरनेम के बारे में चर्चा करते हैं चोधरी सरनेम मुख्यतया भारत, पाकिस्तान, बंगल और बंगला में लोगों का होता है मुख्यतया यह उत्तर भारत के लोगों में ही होता है आए अब इस शब्द चोधरी का मतलब जानते है संस्कूत में चोदरी का मतलब होता है चतुर धरा इसकी उत्पत्ति संस्कूत के शब्द चतुर धरा से हुई है अब चतुर धरा का क्या मतलब है चतुर याने चार धरा ये ने धारन किया हुआ याने किसी चार वस्तू को धारन किया हुआ या किसी वस्तू का चोथा भाग भ पुरातन काल में ऐसे सेना के नायक को भी चोद्री की उपादी दी जाती थीॉ फिर मुगल काल या अंग्रेजों के काल में जब जमिनदारी प्रता चलती थीartet जिन साउक्कार या जो बहुत बड़े किसान या सामंत होते थे उन्हें भी चोदरी की उपार्दी दी जाती थी अब यहाँ पर चोदरी से मतलब होता है चोद धरने वाला चोद का अरण करने वाला अब चोद एक टेक्स होता था जिसमें छोटे किसानों को अपनी उपज का या अपनी उपज से कमाये गए पेसे का एक बटा चार हिस्सा याने एक चोता हिस्सा टेक्स के रूप में चोधरी को देना पड़ता था चोधरी यहां टेक्स कलेट करके राजा को देता था चोधरी सर्नेम मुख्यता बड़े-बड़े जमिनदारों और साहुकारों को ही दिया जाता था चोधरी सरनेम हिंदू और मुसल्मान दो नोगता होता है। इसके अलावा चोधरी उस वेक्ति को भी कहा जाता है जो दो पक्षों में फैसला कराता है लाइक जज। बिहार में ताड के पत्तों से ताड़ी निकालने वाले को भी चोधरी कहा जाता है। चोधरी सरनेम से प्रचलित कुछ मुहावरे हमारे संबंदित हमारे संबनीत हमें सुनने को मिलते हैं। अब आईए जानते हैं कुछ फेमस चोदरी वक्तित्वों के बारे में। चोदरी चरण सिंग, भारक के छटे प्राइमिनिस्टर, सपना चोदरी, हर्याना की डांसर, अरिंदम चोदरी, एक दो के बास, अवाज चोदरी, मुटा, जुटा। आई हो, आपको कुछ नई जानकारी मिली होकी। आप हमको ये कारेकरम कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताईए। और इसी तरह के वीडियो के लिए हमें लाइक और सस्क्राइब कीजिए। धन्यवाद।